हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का ये लेक्चर नंबर 18 है और इससे प्रीवियस वाले लेक्चर में हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किए थे, जिसमें हम लोग इक्विलिब्रियम जो चैप्टर है mechanics का उसको हम शुरू किए थे और उसमें से बहुत सारे हम टॉपिक को कवर किए थे, जैसे कि इक्विलिब्रियम क्या होता है, उसका क्या क्या प्रिंसिपल ऑफ इक्विलिब्रियम क्या होता है, फिर कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम क्या होता है, ये सब बारे में हम लोग अच्छे से डिस्कशन कर चुके थे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि Lami's theorem क्या होता है और इससे रिलेटेड हम दो क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। यह दोस्तों टॉपिक आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, इसलिए दोस्तों आपसे निवेदन कि आप इस वीडियो के पूरी अंत तक देखिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग को यह जानना है कि Lami's theorem क्या होता है। तो Lami's theorem state that if three coplanar concurrent and non collinear force are in equilibrium then the magnitude of each force is proportional to the sine of angle between to the other forces. देखिए दोस्तों बहुत ही ध्यान से सुनिएगा Lami's theorem क्या कहता है। Lami's theorem यह कहता है दोस्तों कि अगर तीन ठो फोर्स है जो कि आपस में कोप्लेनर है और कॉन्करेंट भी है लेकिन कोलिनियर नहीं है, तो आपस में क्या है दोस्तों, तो कोप्लेनर है, कॉन्करेंट है लेकिन कोलिनियर नहीं होना चाहिए, और वो सारा का सारा फोर्स जो तीनों फोर्स है वो कैसा होना चाहिए दोस्तों, तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में होना चाहिए। The magnitude of each force is proportional. फिर क्या होगा दोस्तों कि अगर तीन ठो फोर्स वो आपस में कोप्लेनर में है और कॉन्करेंट में भी है लेकिन कोलिनियर में नहीं है और वो सारा का फोर्स दोस्तों इक्विलिब्रियम है, तब ये बोल रहा है कि तब तो प्रत्येक फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होता है दोस्तों, माने कि प्रत्येक फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो प्रोपोर्शनल होगा sine of angle between to the other forces, मतलब कि दोनों, अ, दो अलग फोर्सेस का साइन का ये प्रोपोर्शनल होगा प्रत्येक फोर्स का मैग्नीट्यूड। आई होप दोस्तों आपको यह Lami's theorem समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम दोस्तों इसको डेराइव कर लेते हैं एक बार। देखिए दोस्तों let three force P Q and R, मतलब तीन ठो फोर्स मान लीजिए दोस्तों, एगो पी है, एगो क्यू है, एगो आर है, ठीक है। Acting at a point on a body, मतलब किसी पॉइंट, सॉरी दोस्तों किसी बॉडी पर एक्ट कर रहा है तीन फोर्स, जिसका पहला फोर्स का नाम है पी, दूसरा फोर्स का नाम है क्यू एंड तीसरा फोर्स का नाम है आर। और वो सर वो कैसा है दोस्तों, तो इक्विलिब्रियम है। Then are the making angle alpha beta and gamma. हाँ सर दोस्तों, अगर वह तीन फोर्स किसी बॉडी पर एक्ट कर रहा है तो जाहिर सी बात दोस्तों कुछ ना कुछ तो एंगल बनाएगा। तो जो पहला एंगल बन रहा है वो अल्फा बन रहा है, दूसरा एंगल बन रहा है वो बीटा बन रहा है, तीसरा एंगल बन रहा है वो गामा बन रहा है। With each other as shown in figure, जैसे कि फिगर में दर्शाया गया है दोस्तों। जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, मेरा तीन ठो फोर्स है, पहला फोर्स का नाम है मेरा पी, दूसरा फोर्स का नाम है मेरा आर एंड, अ, तीसरा फोर्स का नाम है मेरा क्यू। और जो एंगल बन रहा है वो पहले अल्फा बन रहा है, फिर बीटा बन रहा है, फिर गामा बन रहा है, मतलब तीन ठो एंगल भी बन रहा है और मेरा तीन ठो फोर्स है, तीनों के तीनों फोर्स कैसा कंडीशन में दोस्तों, तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में है।
इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, और यह जो तीनों पॉइंट आपस में मीट कर रहा है वो किसी कौन पॉइंट पर मीट कर रहा है, तो ओ, ओ पॉइंट पर मीट कर रहा है। तो दोस्तों Lami's theorem यही कहता है कि अगर तीन ठो जो फोर्स होता है वो आपस में कोप्लेनर है और कॉन्करेंट है लेकिन कोलिनियर नहीं है और वो सारे का सारा फोर्स इक्विलिब्रियम है, तब बोलता है कि जो प्रत्येक फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होता है वो प्रोपोर्शनल होता है sine of angle between to the other forces के। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग इसको आगे बढ़ते हैं। देखिए तो according to Lami's theorem, Lami's theorem के अनुसार हम क्या बताएं दोस्तों, जो P है वो प्रोपोर्शनल होगा साइन, होगा कि नहीं दोस्तों। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देखिए ये जो P है, ये जो P है, ये जो P यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा, ये P है, ये प्रोपोर्शनल होगा साइन के, क्योंकि यहाँ पर कहा गया है कि देखिए दोस्तों magnitude of each force is proportional to the sine, बोला है कि नहीं बोला है दोस्तों। तो ये P है ये प्रोपोर्शनल होगा साइन के, तो हम यहाँ पर क्या लिख दिए, तो P is proportional to sine. अभी अल्फा कहाँ से आया दोस्तों, इसको आप ध्यान में दीजिए। फिर दोस्तों Q, Q भी प्रोपोर्शनल होगा साइन के, चलिए हम इसको भी लिख दिया। अब R, R भी प्रोपोर्शनल होगा साइन के, इसको भी लिख दिया। अब हम लोग को यह जानना है कि अल्फा बीटा गामा कहाँ से आया, हम कैसे जानेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एगो आपको कंसेप्ट यह है कि अगर P का अगर आपको निकालना हो तो इसके जो अपोजिट में जो एंगल होता है उसको लेते हैं। देखिए P के अपोजिट में कौन सा एंगल आ रहा है दोस्तों, एक बार ध्यान दीजिएगा। तो P के हम इसको इरेज कर लेते हैं, इरेज हो जा। हम्म। देखिए दोस्तों जो P है ये P के अपोजिट में कौन सा एंगल आपको नज़र आ रहा है, अल्फा, अल्फा ही ना आ रहा है दोस्तों P के अपोजिट में अल्फा। तो P के अपोजिट में अल्फा आ रहा है तो दोस्तों हम यहाँ पे अल्फा लिख दिया। अब दोस्तों साइन बीटा, तो देखिए Q है, तो Q के अपोजिट में दोस्तों कौन सा एंगल नज़र आ रहा है आपको, तो बीटा, तो हम यहाँ पर दोस्तों बीटा लिख दिए। अब दोस्तों R, R के अपोजिट में कौन सा एंगल आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पर देखिए आर के अपोजिट में कौन सा एंगल नज़र आ रहा है आपको, तो गामा। ये दोस्तों देखिए यहाँ पे गामा, यहाँ पर दोस्तों हम गामा लिख दिए। अब दोस्तों आप जानते हैं कि प्रोपोर्शनल साइन हटाने के लिए हम लोग के ए को कांस्टेंट लाते हैं, यहाँ पर भी वैसा ही लाएंगे, यहाँ पर भी वैसा ही लाएंगे। यहाँ से दोस्तों हम के बराबर लिख सकते हैं पी बाई साइन अल्फा, यहाँ से के बराबर लिख सकते हैं क्यू बाई साइन अल्फा, यहाँ से के बराबर लिख सकते हैं R by sine gamma, alpha नहीं दोस्तों यहाँ बीटा, तो यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों जैसे कि एल एच एस यहाँ सबके बराबर है तो आर एच एस भी तो सब बराबर ही होना चाहिए, तो हम इसको अकॉर्डिंग टू that means हम इसको लिख सकते हैं कि पी बाई साइन अल्फा बराबर है क्यू बाई साइन बीटा, वो बराबर है आर बाई साइन गामा के। तो Lami's theorem दोस्तों आपका यही है, ये जो आपका स्टार बना के दिया गया है दोस्तों यही आपका Lami's theorem है। आपको दोस्तों यह आप लोग इसे याद रखिएगा बहुत ही अच्छे तरीके से, क्योंकि ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपके प्रत्येक इसमें बहुत सारा क्वेश्चन इसी से रिलेटेड बनता है, जो कि आपको सेमेस्टर एग्जाम में भी बहुत सारा बार पूछा गया है। तो इसलिए दोस्तों आपको यह फार्मूला को अच्छे से याद रखना पड़ेगा।
तो चलिए दोस्तों अब हम लोग कंडीशन कुछ पढ़ लेते हैं कि Lami's theorem हम कहाँ पर अप्लाई करेंगे। अब सब जगह तो अप्लाई नहीं ना कर सकते दोस्तों, तो पढ़ते हैं कहाँ कहाँ अप्लाई करना है। The force keep the body in equilibrium. देखिए दोस्तों पहला कंडीशन यही है कि हम उसी जगह पे अप्लाई करेंगे जहाँ की फोर्स इक्विलिब्रियम कंडीशन में हो। अगर इक्विलिब्रियम कंडीशन में फोर्स नहीं है तो हम वहाँ अप्लाई नहीं करेंगे। दूसरा कंडीशन क्या है दोस्तों, the three force acting on a body should be non parallel. देखिए दोस्तों, अ, यहाँ पे ये कर रहा है कि इसको हम उसी जगह अप्लाई करेंगे जहाँ पर जो तीन को फोर्स है वो पैरेलल आपस में नहीं हो, मतलब कि कोप्लेनर हो, कॉन्करेंट हो, लेकिन कोलिनियर नहीं हो। तो ये दोस्तों आपको दूसरा कंडीशन कह रहा है। तीसरा कंडीशन क्या कह रहा है दोस्तों, the angle between any two force should be less than एक सौ अस्सी डिग्री, मतलब कि किसी दो फोर्स का जो एंगल होता है दोस्तों वो 180 डिग्री से कम होना चाहिए, तभी हम इसको अप्लाई करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। अब देखिए दोस्तों चौथा जो कंडीशन है उसको ध्यान से पढ़ेगा दोस्तों। Lami's theorem is applicable for coplanar concurrent forces. जैसा कि हम लोग डिफिनेशन, डिफिनेशन में भी पढ़े थे दोस्तों कि कहाँ कहाँ पर अप्लाई करेंगे, तो कोप्लेनर और कॉन्करेंट फोर्स के वाला ही अप्लाई करेंगे, बाकी और जगह पर अप्लाई नहीं करेंगे। अगर फोर्स कोप्लेनर में नहीं है या फिर कॉन्करेंट में नहीं है तो हम उस जगह पर अप्लाई नहीं करेंगे। तो आई होप दोस्तों आपको ये चारों कंडीशन अच्छे से याद हो गया होगा, आप इसे याद कर लीजिएगा और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब चलिए दोस्तों आप लोग, अ, थ्योरी तो बहुत हो गया है, अब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं Lami's theorem के रिलेटेड। देखिए, देखिए दोस्तों, अ वेट ऑफ ट्वेंटी, सॉरी दोस्तों, अ, two hundred, newton, two hundred newton का एक वेट है, supported by the two chain A C and B C, जिसको दो चेन के द्वारा सपोर्ट मिल रहा है। पहला चेन का नाम है ए सी, दूसरा चेन का नाम है B C. As shown in figure determine the tension of each chain, मतलब कि टेंशन हमको निकालना है, अ, प्रत्येक चेन, मतलब कि टेंशन निकालना है पहले ए सी का, फिर टेंशन निकालना है हमको पहले बाद में बी सी का। तो फिगर कुछ ऐसा है दोस्तों, आप क्वेश्चन से फिगर कुछ ऐसा दिया हुआ रहेगा, ऐसा दिया हुआ रहेगा, ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, ये मेरा जो सरफेस है, और यहाँ से हमको, अ, एक पहला टेंशन ए सी है, या पहला टेंशन बी सी है, और यहाँ से लटकाया हुआ है दो सौ, दो सौ न्यूटन का एक वेट है जो कि लटकाया हुआ है इस डायरेक्शन में। देखिए दोस्तों ये पहला फोर्स हो गया मेरा, सॉरी दोस्तों यह पहला फोर्स हो गया, यह दूसरा फोर्स हो गया, यह मेरा तीसरा फोर्स हो गया। तो पहला फोर्स हो गया दोस्तों, तो पहला फोर्स का हमको निकालना है, दूसरा फोर्स का टेंशन निकालना है, और तीसरा फोर्स ये तो हमको दिया हुआ है, तो इसको हम, ये तो दोस्तों आपको क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा। अब इसे हम सॉल्व करते हैं, हम अपना अनुसार फिगर बनाते हैं। देखिए दोस्तों ये आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। वही दोस्तों ये हमको 30 डिग्री दिया हुआ है यहाँ पर, और ये भी हमको 60 डिग्री दिया हुआ है यहाँ पर। हमको निकालना है टी ए सी बराबर कितना होगा और टी बी सी बराबर कितना होगा, मतलब टेंशन ए सी बराबर कितना होगा, टेंशन बी सी बराबर कितना होगा, हमको ऐसा निकालना है। अब देखिए दोस्तों कि ई अगर इस डायरेक्शन में ही तो 90 डिग्री पर ही रहेगा दोस्तों, अगर 90 डिग्री पर है तो ये वाला एंगल कितना होगा, नाइन्टी डिग्री हो ना दोस्तों ये वाला एंगल, और ये वाला एंगल कितना होगा दोस्तों, ये भी 90 डिग्री होगा। तभी ना किसी भी एक स्ट्रेट लाइन रहता है तो उसको हम ऐसे करते हैं तो ये कितना आता है, 180 डिग्री होता है कि नहीं दोस्तों। तो ये 90 ये 90 तो ये पूरा हो जाएगा कितना दोस्तों, 180 डिग्री हो जाएगा। और यहाँ पर एक सौ अस्सी हम क्या है लिख सकते हैं, तो यहाँ पर हम मान लिए कि ये एक लाइन है, इस जगह पर ऐसे लाइन है, तब तो हो सकता है दोस्तों कि ये पूरा एक सौ अस्सी डिग्री हो जाए, तो यह नब्बे हो जाएगा, ये नब्बे हो जाएगा। अब बताइए दोस्तों कि यह तीस डिग्री है, ये वाला जब तीस डिग्री है, मतलब कि देखिए यहाँ दोस्तों, यहाँ पर जब ये तीस डिग्री है और ये एक पहला स्ट्रेट लाइन है और एक दूसरा स्ट्रेट लाइन है और इसको एक तिर्यक रेखा काट रहा है, तो जितना ई वाला एंगल होगा, जितना कि ई वाला एंगल होगा उतना ही ना दोस्तों ये वाला एंगल होगा, ये वाला एंगल उतना ही होगा, और जितना ये वाला एंगल होगा उतना ही ना दोस्तों ये वाला एंगल होगा। तो यहाँ से तीस लिख दिए, यहाँ से साठ लिख दिए, और ये नब्बे है, ये नब्बे है। तो आप बताइए दोस्तों कि एक स्ट्रेट लाइन पर कितना डिग्री का एंगल बनता है, तो एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल बनता है कि नहीं। और पहले से तीस है और यहाँ से साठ है, तो साठ और तीस कितना हो जाएगा दोस्तों, नब्बे, और ये फिर कितना बच जाएगा दोस्तों, तो ये हो जाएगा दोस्तों आपको नब्बे डिग्री। और अब हम तो तीस है और या बीस है, इसको मिला देंगे कितना जाएगा दोस्तों, एक सौ बीस, और या नब्बे या साठ है, इन दोनों को मिला देंगे दोस्तों कितना जाएगा, डेढ़ सौ, और ये ऑलरेडी मेरा नब्बे का नब्बे है। अब देखिए अकॉर्डिंग टू हम सीधे Lami's theorem अप्लाई करते हैं। हमको क्या निकालना है दोस्तों, तो tension A B, A tension A C कितना है और टेंशन बी सी कितना है वो निकालना है। तो पहले दोस्तों हम लोग इसे सॉल्व करते हैं। हम लोग क्या बोले थे दोस्तों कि जो भी फोर्स होता है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है साइन से, तो हम यहाँ पर इसको हम बराबर यहाँ पर हम लोग डिराइव कर चुके थे। तो देखिए दोस्तों पहला टेंशन ए सी है, तो टेंशन ए सी है तो ठीक है, टेंशन ए सी क्या होगा दोस्तों, तो प्रोपोर्शनल ए तो प्रोपोर्शनल ए तो है ही है, साइन है, साइन का होगा, लेकिन डेढ़ सौ कहाँ से आया। देखिए दोस्तों यहाँ पर अ, इसको हम थोड़ा सा पहले इरेज कर लेते हैं आपके बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। इरेज, हाँ इरेज हो गया दोस्तों। अब देखिए दोस्तों अ, कि हमको क्या निकालना है, पहले टेंशन ए सी निकालना है, ये वाला निकालना है कि नहीं दोस्तों। तो इस वाले फोर्स के अपोजिट में कितना एंगल का डिग्री बन रहा है, तो यह देखिए दोस्तों यह टोटल मिलाएगा तो कितना आ रहा है आपको, यहाँ से लेके अगर यहाँ तक मिलाइएगा तो कितना आ रहा है, डेढ़ सौ आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो हम टेंशन ए सी के अपोजिट में डेढ़ सौ डिग्री का एंगल बन रहा है, तो हम यहाँ पे क्या लिख दें, तो साइन डेढ़ सौ लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। अब टेंशन बी सी है तो बी सी के अपोजिट में कितना डिग्री का कोण बन रहा है दोस्तों, तो टेंशन बी सी है, ये वाला बी सी, इसके अपोजिट में कितना बन रहा है दोस्तों, एक सौ बीस डिग्री का बन रहा है। तो हम यहाँ पे एक सौ बीस डिग्री लिख सकते हैं नहीं, साइन एक सौ बीस, और क्या क्योंकि साइन के तो प्रोपोर्शन होता ही है, तो साइन तो हर बार हमको लिखना ही है, बस हमको एंगल कैसे आया उसको समझना है। तो प्रोपोर्शन हमको सीधे देखना है कि उस फोर्स के प्रोपोर्शन नहीं दोस्तों, उस फोर्स के अपोजिट में कितना आया है उसको हमको देखना है। तो एसी फोर्स के अपोजिट में हमको डेढ़ सौ था तो डेढ़ सौ लिख दिए, बीसी फोर्स का अपोजिट में एक सौ बीस था तो एक सौ बीस लिख दिए। अब रह गया बात दोस्तों कि अब तीसरा वाला जो फोर्स है, तो तीसरा वाला फोर्स है दोस्तों, तीसरा वाला फोर्स है दोस्तों पहले से मेरा दो सौ न्यूटन का है यहाँ पर, देखिए दोस्तों ये तो पहले से दो सौ न्यूटन का है। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम दो सौ लिख दिए और जो कि जो कि मेरा जो ई ई जो फोर्स इसको हम डी मान लिए, तो डी ए बराबर ना दोस्तों दो सौ न्यूटन आ गया। तो यहाँ पर दोस्तों आप अगर डी डी भी लिखिए, मतलब डी डी बटे साइन, और तो यहाँ पर डी बराबर कितना है दोस्तों, तो हमको 200 है, तो यहाँ पर हम सीधे 200 लिख दिए और जो कि बराबर है डी के, मतलब डी ए का वैल्यू दोस्तों 200 है। और यहाँ पर साइन के साइन तो लिखेंगे क्योंकि ये प्रोपोर्शनल है। अब आया दोस्तों ये नब्बे डिग्री कहाँ से आया है, तो देखिए दोस्तों जो डी है उसके अपोजिट में कितना डिग्री का एंगल बन रहा है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों ये नब्बे डिग्री का एंगल बन रहा है कि नहीं, तो यहाँ पर हम दोस्तों ये साइन नब्बे लिख दिए। अब कुछ नहीं करना दोस्तों, पहले हमको इसको और इसको कंपेयर करना है, तो पहले हम इसको और इसको कंपेयर करेंगे, तो यहाँ से हमको टी टेंशन ए सी बटे साइन डेढ़ सौ आ जाएगा और यहाँ से दो सौ साइन नब्बे आ जाएगा, तो यहाँ से टेंशन ए सी बराबर निकाल देंगे दोस्तों इतना आ जाएगा, और इसको किसी वाला कैलकुलेटर में डालेंगे तो हमको हंड्रेड न्यूटन आ गया। वैसे ही दोस्तों टेंशन इन चेन ए सी बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों, तो हंड्रेड न्यूटन, मतलब कि पहला जो टेंशन था ए सी में, ए सी में जो कि टेंशन लग रहा था वो हमको निकाला है कितना, तो हंड्रेड न्यूटन। अब दूसरा हमको निकालना है टेंशन जो बी सी चेन में कितना टेंशन लग रहा है हमको उसको निकालना है, तो बी सी में कितना लग रहा है दोस्तों, तो इसको भी हमको वैसे ही बस कंपेयर करना है और उसको इतना वैल्यू आएगा, इसको हम किस वाले कैलकुलेटर में डालेंगे तो हमको इतना वैल्यू आ जाएगा। तो दोस्तों आपको ये आ गया दोस्तों कितना, तो ये आपको आ गया टेंशन बी सी में इतना आपको लग रहा है। तो ऐसा ही दोस्तों आपको पहला प्रश्न ये बन चुका है, आपको टेंशन ए सी में कितना लग रहा है वो आ गया, टेंशन बी सी में कितना लग रहा है वो आ गया, यही दोस्तों आपको दोनों आंसर हो जाएगा। आई होप दोस्तों आपको यह प्रश्न बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग एक और प्रश्न लेते हैं। ये भी प्रश्न दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके बहुत बार ये एग्जाम में आया हुआ है। इसमें कह रहा है कि दो person lift a mass of hundred K G by cable by cable passing over a pulley as shown in figure, determine the force F one and two must be applied two person. मतलब दोस्तों यह कह रहा है कि दो पर्सन है जो कि एक पुली है, ये दोस्तों ये पुली होता है, इसे हम पुली कहते हैं। दो पर्सन है और पुली को खींच रहा है, एफ वन फोर्स से एक पर्सन खींच रहा है, एक पर्सन बोल रहा है कि हम एफ टू फोर्स से खींच रहे हैं। तो हमको कुछ नहीं करना है, हमको एफ वन फोर्स में कितना टेंशन है वो निकालना है और एफ टू फोर्स में कितना टेंशन है हमको वो निकालना है। तो ये वाला फिगर दोस्तों आपको क्वेश्चन में दिया हुआ ही रहेगा और इसमें दोस्तों हंड्रेड के जी का एक लोड लटकाया हुआ है जो कि 90 डिग्री पर है। मतलब कि देखिए दोस्तों ये पहला फोर्स है, ये दूसरा फोर्स है, ये तीसरा फोर्स है। देखिए दोस्तों हम आपको अब जो फिगर मैं दिखाने वाला हूँ उससे आपको एकदम हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा कि किसको कैसे बनाना है। आई होप दोस्तों आपको यह फिगर देखे तो आसानी से क्लियर हो ही गया होगा कि कैसे हमको बनाना है। एकदम उसी फिगर को दोस्तों हम अपने तरीके से सॉल्व कर दिए, मतलब कि इतना इसमें जो लंथ फंद है, वो सबको हम हटा दिए, हमको सिंपल सा एक फिगर हम ऐसे निकाल दिए। देखो दोस्तों, ये पहला फोर्स एफ वन है, दूसरा फोर्स एफ टू है, हमको ये हंड्रेड के जी का लग रहा है। तो सिंपल है दोस्तों, वही बात है, ये हमको कितना था यहाँ पर, ये वाला कितना था डिग्री, साठ डिग्री, ये हमको पैंतालीस डिग्री, बस। तो ये हमको साठ डिग्री है, ये हमको पैंतालीस डिग्री है, तो ये टोटल कितना हो जाएगा, तो एक सौ अस्सी होता है, तो साठ और पैंतालीस जोड़ेंगे और एक सौ अस्सी में से घटा देंगे तो कितना जाएगा पचहत्तर, और ये नब्बे हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा, तो पैंतालीस और नब्बे इधर जोड़ेंगे तो एक सौ पैंतीस आ जाएगा, और ये नब्बे और साठ जोड़ेंगे तो डेढ़ सौ आ जाएगा, ये मेरा पचहत्तर का पचहत्तर है, ये है। बस दोस्तों वैसे ही सॉल्व कर देना है। और हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखिए दोस्तों, यह केजी में है, तो पहले हम सबसे पहले हम इसको न्यूटन में बदल लेंगे। तो डब्ल्यू बराबर होता है दोस्तों एम जी, तो ये हो जाएगा हंड्रेड इंटू नौ पॉइंट एट वन, तो यहाँ से हो जाएगा नौ सौ इक्यासी न्यूटन, ये मेरा आ गया इसका वैल्यू। अब सीधा दोस्तों Lami's theorem लगाएंगे, एफ वन जो है वो साइन हो जाएगा, एफ टू भी साइन हो जाएगा, और जो यहाँ पर जो मेरा जो फोर्स है जो नीचे की ओर लग रहा है, जो मास दिया हुआ है, वो हमको यहाँ पर लिख देंगे, वो भी प्रोपोर्शनल होगा साइन के। अब देखिए दोस्तों जो एफ वन है, एफ वन मेरा ये वाला है, एफ वन ये वाला है, इसके अपोजिट में कितना डिग्री का एंगल बन रहा है, तो एक सौ पैंतीस, यहाँ पर एक सौ पैंतीस लिख देंगे। एफ टू है, उसके अपोजिट में कितना डिग्री का एंगल बन रहा है, तो डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ लिख देंगे। और ये जो हंड्रेड है जिसको हम कन्वर्ट करके लाए नौ सौ इक्यासी, तो उसके अपोजिट में कितना डिग्री का एंगल बन रहा है, तो पचहत्तर, तो यहाँ पर हम पचहत्तर लिख दिया। फिर लाल दोस्तों फिर उसी करना है, तो इसको, इसको पहले, पहले ये वाला को और ये वाला को कंपेयर कर देना है, फिर ये वाला को और फिर ये वाला को कंपेयर करना है। तो पहले कंपेयर करें तो एफ वन बराबर आ जाएगा नौ सौ इक्यासी इंटू साइन एक सौ पैंतीस भागा साइन पचहत्तर, जिसको हम केसी वाला कैलकुलेटर में डालेंगे तो मेरा वैल्यू आ जाएगा सात सौ अठारह पॉइंट चौदह न्यूटन। यह मेरा एफ वन फोर्स का टेंशन आ गया। वैसे दोस्तों सेम प्रोसेस करेंगे तो दूसरा हमको एफ टू फोर्स का भी टेंशन हमको यहाँ पर आ जाएगा। तो, तो आई होप दोस्तों आपको एफ वन और एफ टू दोनों फोर्स का टेंशन आ गया है, मतलब दोनों फोर्स का आंसर आ गया है। आई होप दोस्तों आपको यह प्रश्न भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये दोस्तों आपका आंसर हो गया। अब दोस्तों एक थर्ड प्रश्न है जो कि मैं आपके लिए छोड़ जाता हूँ, यह दोस्तों आपको बनाना है। इसमें भी दोस्तों आप कुछ नहीं करना है, मतलब कि इसमें भी आपको एक फोर्स है इस डायरेक्शन में, एक फोर्स इस डायरेक्शन में, और एक यहाँ पर एक और फोर्स है ऐसे है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यह करना है कि पहले आपको इतना को देखना है, इसको इतना ही फिगर को आपको दोस्तों पहले देखना है कि यह पहला फोर्स है, यह दूसरा फोर्स है, और यहाँ पर मेरा एक लग रहा है कुछ ही वेट लग रहा है। तो आई होप दोस्तों कि आपको ये जो प्रश्न है आप लोग अच्छे से बना लीजिएगा। आपको पहले ये वाला फोर्स देखना है, ये वाला फोर्स देखना है, ये वाला फोर्स देखना है। फिर दोस्तों आपको क्या करना है कि फिर आपको इतना फिगर में जाना है। अब उसमें दोस्तों ये वाला फोर्स देखना है, ये वाला फोर्स देखना है, और इसमें एक वेट लग रहा है। तो इसमें दो को वेट है हंड्रेड न्यूटन का और हंड्रेड के जी का, हंड्रेड किलो न्यूटन का फोर्स है। सबसे पहले आपको दोस्तों इसमें न्यूटन में बदलना है और इसको भी दोस्तों न्यूटन में बदलना है। न्यूटन में बदल के आप इसको सॉल्व कर दीजिएगा बारी बारी से, एक बार में सॉल्व नहीं होगा दोस्तों। आपको पहले इस वाले पार्ट को देखना है, इसको जब आंसर आ जाएगा तब आपको दोस्तों ये वाला पार्ट को देखना है और फिर इसको आंसर आप ले आइएगा। तो आई होप दोस्तों आपको यह प्रश्न भी आपको से बन जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों इस वाले वीडियो में यहीं तक। अगर वीडियो सीरीज आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और देखते रहे इस वीडियो सीरीज को। धन्यवाद।